त्राहिमा मेरे भाइयों और उनकी फीमेल वर्जन हो, स्वागतम सभी का और एक नए वीडियो में। तो ये वापस एक शोडाउन का वीडियो है, बट ये प्रैक्टिस बैटल भी है PokeTubers Combating सीज़न टू के लिए। बाकी सीज़न टू ये स्टार्ट होने वाला है और मैं स्पॉइलर नहीं दे सकता, I am really sorry. ये वाले जो प्रैक्टिस बैटल है ये है Mysterious Bleziken के साथ में। तो यप, इससे तुम्हें हिंट तो मिल गया होगा कि वो भी पार्टिसिपेट करने वाला है सीज़न टू में। और वो शोडाउन में नया है और उसने कुछ एक दो मैचेस ही खेले हैं, वो भी मेरे साथ और शाइनी ग्रेनिंजा के साथ भी खेले थे। और या मज़ा तो आने वाला है भाई उसके साथ बैटल करके। लेट लेट्स सी कि वो अपने फर्स्ट बैटल में कैसा करता है। तो देखो भाई, किसी को बिल्कुल भी हेट मत देना, अगर वो अच्छा नहीं खेल पाता तो बस एक ही रीज़न है कि वो शोडाउन पहली बार पहली बार खेल रहा है। तो या let's get into the video now. But उससे पहले अगर तुमने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना और Mysterious Bleziken के चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। इसी के साथ साथ मेरा Discord सर्वर भी ज्वाइन कर लेना, जहाँ पे मैं तुम लोग के लिए, मेंबर्स लोगों के लिए एक टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करने वाला हूँ। सो यप, जल्दी से Discord ज्वाइन। और मेरे Discord के टूर्नामेंट का रजिस्ट्रेशन ठीक आज दो बजे है, तो जल्दी से ज्वाइन करके रजिस्टर कर लो, कहीं तुम रजिस्टर करने से पीछे ना रह जाओ और पार्टिसिपेट ना कर पाओ।
ए चलना बैटल स्टार्ट करना, कितना देर करेगा कितना। बाय द वे गाइस, मेरा एक खुद का चैनल भी है, उसका नाम मेरे नाम पे छुली के है, तो उसको सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। लिंक ना नीचे डिस्क्रिप्शन में है।
अबे ShuriiKen तू यहाँ, अबे मैंने तेरे को उस चैनल पे बोला था ना कि उस चैनल की देखभाल करियो, तू वापस आ गया। तू नहीं सुधरेगा भाई, चल ये ले बैटल शुरू करता हूँ। तो मेरा पहला पोकेमॉन जो रैंडमली आया होता है वो था सिल्वियन और उसका क्रसल। तो वो वेनालिक्स में चेंज कर देता है और मैं एक विश सेटअप कर लेता हूँ क्योंकि मुझे पता था कि मेरी हेल्थ कम जाने वाली है। तो उसके बाद वो ब्लेजार्ड यूज़ करता है और मेरे पास काम माइंड था तो मैंने काम माइंड भी सेटअप कर दिया। बट उसके बाद मेरी विश कम ट्रू हो जाती है और उसके बाद वेनालेक्स मुझे एक ब्लिजार्ड मारता है जो कि इफ़ेक्टिव नहीं होता, बट कोई बात नहीं। तो मैं तो यहाँ पे मैं और एक काम माइंड सेटअप कर लेता हूँ, उसके बाद विश यूज़ करता हूँ, उसके बाद वो मुझे फ्लैश कैनन मारता है, मैं और एक काम माइंड सेटअप कर लेता हूँ और उसके बाद मेरी विश कम ट्रू हो जाती है वापस से। बट उसके बाद वो मुझे वापस फ्लैश कैनन मारता है और इस बार मेरा जो हाइपर वॉइस जो मैं यूज़ करता हूँ उससे वो फेंट हो जाता है। बट उसके बाद वो पॉलीगन भेजता है जो कि मुझे आउटस्पीड करके एक थंडरबोल्ट हिट करता है, जो कि मुझे ज़्यादा डैमेज नहीं देता क्योंकि मेरा स्पेशल डिफेंस बढ़ चुका होता है। बट उसके बाद मैं वापस से एक विश सेटअप करता हूँ और वो नेस्टी प्लॉट सेटअप करता है और मैं फिर काम माइंड सेट करता हूँ। बट उसके बाद वो मुझे ट्राई अटैक मारता है जो कि ठीक ठाक डैमेज देता है, बट ज़्यादा भी नहीं कि मैं एकदम फेंट हो जाऊँ। बट वो मेरे हाइपर वॉइस में फेंट हो जाता है क्योंकि मैं जो मेरा हाइपर वॉइस था वो इस बार फेरी हाइपर वॉइस था, मतलब उसका टाइपिंग कुछ फेरी टाइप का था ना कि नॉर्मल। तो उसके बाद वो ग्रूडॉन भेजता है और शॉटगन सेट करता है, मैं विच सेटअप करता हूँ बस पता नहीं क्यों कर देता हूँ। और वो मेरे नेक्स्ट हाइपर वॉइस में फेंट हो जाता है क्योंकि वो अगली बार भी स्वेट डांस सेटअप करता है। बट उसके बाद वो भेजता है ड्रैकोजोल्ट जो कि मुझे आउटस्पीड करके थंड ओ सॉरी अर्थक्वेक यूज़ करता है। तो मेरे एक हाइपर वॉइस में वो भी हो जाता है फेंट क्योंकि वो था एक ड्रैगन टाइप। पर उसके बाद वो क्रसल भेजता है जो कि वो डायनामैक्स करता है। उसके बाद मैं मुझे हाइपर वॉइस यूज़ करता हूँ और वो जो मैक्स को यूज़ करता है और उसके बाद उसका स्पेशल डिफेंस बढ़ चुका रहता है, बट वो रेड हेल्थ में होता है और इसीलिए वो मेरे नेक्स्ट हाइपर वॉइस में भी हो जाता है फेंट। जो उसका लास्ट पोकेमॉन था वो था द लीजेंडरी मॉल्ट्रस, बट वो भी एक हाइपर वॉइस में फेंट हो जाता है। बट उससे पहले वो फेंट हो पाता, वो मुझे आउटस्पीड करके एक फायर ब्लास्ट मारता है जो कि मैं सोच ही रहा था कि वो वन हिट होना चाहिए, बट मेरे कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग वो नहीं होता क्योंकि ऑफ कोर्स यार नहीं भी होना था, क्योंकि जो फायर टाइप होता है वो रेसिस्ट करता है फेरी टाइप को। अब now I know you gonna say कि ये डिस्क्लेमर तो लास्ट में क्यों दे रहा है, let me clear it भाई, बस किसी को हेट स्प्रेड मत करना क्योंकि ये Mysterious Bleziken ने पहली बैटल खेली थी, अब I know कि वो और ज़्यादा अच्छा खेलेगा। तो यप यार दैट्स इट फॉर टुडे. और मेरी जो नेक्स्ट प्रैक्टिस बैटल आ रही है वो आ रही है शाइनी ग्रेनिंजा के साथ में, जो कि भाई बहुत ज़्यादा इंटेंस बैटल थी। तो वो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना।